हेलो गाइस, तो दोस्तों यार हर किसी का बजट इतना नहीं होता गाइस कि यार वो बारह से पंद्रह हज़ार या फिर दोस्तों इससे ज़्यादा पे करके यहाँ पर एक ऐसा स्मार्टफोन परचेस कर सके जहाँ पर गाइस यार उसे काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाए। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पर आज की गाइस, तो यार आज के समय पे दोस्तों आपको कम बजट के अंदर भी ऐसे स्मार्टफोन्स देखने को मिल जाते हैं जहाँ पर गाइस आपको काफ़ी अच्छी गेमिंग परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है, काफ़ी अच्छे कैमरास, काफ़ी अच्छी बैटरी लाइफ और साथ ही दोस्तों यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस और वो है दोस्तों यहाँ पर ड्यूरेबिलिटी। दोस्तों आजकल ज़्यादातर यूज़र ऐसे हैं जिनका स्मार्टफोन यार अधिकतर गिरता रहता है, तो गाइस यार हमने यहाँ पर इस चीज़ को भी ख्याल रखा हुआ है। और साथ ही गाइस यहाँ पर कुछ ऐसे स्मार्टफोन यूज़र्स भी हैं जिन्हें दोस्तों यार सिर्फ एक नॉन चाइनीज स्मार्टफोन ही परचेस करना होता है। तो गाइस सर इन सभी चीज़ों को ख्याल रख के हमने यहाँ पर इस लिस्ट को तैयार किया हुआ गाइस। तो I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। और गाइस अगर आपका बजट यहाँ पर दस हज़ार रुपये का है तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है गाइस, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लीजिएगा। साथ ही दोस्तों हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लें और घंटी बटन को भी जरूर से दबा दीजिएगा ताकि दोस्तों आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचती रहें। सो गाइस चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है राम और आप देख रहे हैं Gadgets news Hindi. सो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर उन स्मार्टफोन यूजर्स की जिन्हें दोस्तों एक नॉन चाइनीज स्मार्टफोन परचेस करना है। साथ ही दोस्तों उन्हें एक हाई रिफ्रेश रेट वाली डिस्प्ले, अच्छी खासी बैटरी लाइफ और डिसेंट परफॉर्मेंस के साथ में डिसेंट कैमरास देखने को मिल जाए और इसी के साथ में गाइस एक ड्यूरेबल स्मार्टफोन चाहिए तो गाइस आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं गाइस सैमसंग की तरफ से सैमसंग एम ट्वेल्व की, जो कि गाइस यार बैंक ऑफर सप्लाई करने के बाद ये स्मार्टफोन आपको सिर्फ दस हज़ार रुपये की प्राइस पर मिल जाएगा, जो कि गाइस यार सैमसंग का एक काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन है इस प्राइस सेगमेंट में। चलिए तो बात करते हैं यहाँ पर इस फोन की गाइस, तो यहाँ पर आपको डिजाइन और लुक दोस्तों काफी बढ़िया देखने को मिलेगा। साथ ही गाइस यहाँ पर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि गाइस इस फोन का एक प्लस पॉइंट है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर इस फोन के मेन फीचर्स की गाइस, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की एच डी प्लस वाली डिस्प्ले। हालांकि दोस्तों यहाँ पर आपको नॉर्मल डिस्प्ले क्वालिटी देखने को मिलेगी, लेकिन गाइस यहाँ पर आपको नाइंटी हर्ट्ज की हाई रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगी। सर इस प्राइस सेगमेंट के अंदर आपको यहाँ पर काफी अच्छी स्मूथनेस भी देखने को मिल जाएगी और इसी के साथ में गाइस यार इस फोन का एक और प्लस पॉइंट है। चलिए गाइस बात करते हैं यहाँ पर इस फोन के कैमरा की गाइस, तो बैक में यहाँ पर आपको चार कैमरा सेंसर देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पर मेन कैमरा गाइस अड़तालीस मेगापिक्सल का। गाइस बात करें सेल्फी की दोस्तों, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। तो अगर हम बात करें यहाँ पर कैमरा परफॉर्मेंस गाइस, तो यहाँ पर आपको कैमरा परफॉर्मेंस भी दोस्तों बहुत अच्छी देखने को मिल जाएगी। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर बैटरी बैकअप गाइस, तो यहाँ पर आपको छह हज़ार एम एच का मैसिव बैटरी देखने को मिलेगा। इसी के साथ में गाइस यहाँ पर आपको पंद्रह वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। तो गाइस बात करते हैं यहाँ पर परफॉर्मेंस की दोस्तों, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है एक्सिनोस एट फिफ्टी का एट नैनोमीटर बेस्ड टेक्नोलॉजी वाला प्रोसेसर गाइस आपको काफी अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के देगा दोस्तों। डे टू डे टास्क में आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। साथ ही गाइस अगर आप एक गेमर भी गाइस, तो यहाँ पर आप नॉर्मल गेमिंग दोस्तों बहुत आसानी से कर सकते हैं। गाइस इतना ही नहीं दोस्तों यार ये जो स्मार्टफोन है गाइस यहाँ पर आपको एंड्रॉइड इलेवन का लेटेस्ट अपडेट भी देखने को मिल जाएगा, जो कि गाइस इस फोन का एक और प्लस पॉइंट है। तो गाइस इस फोन के अंदर आपको काफी ड्यूरेबल डिजाइन देखने को मिल जा रहा है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको लंबी battery, decent camera, decent performance और साथ ही गाइस यहाँ पर आपको हाई रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा। गाइस यहाँ पर आपको एवरेज डिस्प्ले दी गई है, तो गाइस अगर आप यहाँ पर डिस्प्ले से कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं और आपको सैमसंग का स्मार्टफोन लेना है गाइस, तो आप यहाँ पर इस फोन को जरूर से चेकआउट कर सकते हैं।
गाइस अब बात करते हैं यहाँ पर उन स्मार्टफोन यूजर्स की जिन्हें यहाँ पर एक ड्यूरेबल डिजाइन चाहिए, साथ ही दोस्तों डिसेंट कैमरा और लंबी बैटरी के साथ में यहाँ पर एक गेमिंग प्रोसेसर चाहिए दोस्तों, तो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं गाइस यार रियलमी की तरफ से Realme C twenty five. Guys ये स्मार्टफोन अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है और ये स्मार्टफोन भी आपको मिल जाएगा दस हज़ार रुपये की प्राइस पर। यहाँ पर आपको मिल जाएगी चार जीबी रैम और चौंसठ जीबी की इनबिल्ट स्टोरेज, जिसे आप एक्सपेंड भी कर पाएंगे यहाँ पर दो सौ छप्पन जीबी तक। फ्रेंड्स चलिए बात करते हैं यहाँ पर इस फोन की गाइस, तो यहाँ पर आपको काफी ड्यूरेबल डिजाइन के साथ में काफी अच्छा लुक देखने को मिलेगा। साथ ही गाइस बैक में यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर इस फोन के मेन फीचर्स गाइस, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगी सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की एच डी प्लस रिजोल्यूशन वाली I P S display. Sir यहाँ पर भी आपको नॉर्मल डिस्प्ले क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। और अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर कैमरा की गाइस, तो बैक में यहाँ पर आपको तीन कैमरा सेंसर देखने को मिल जाएंगे, जहाँ पर मेन कैमरा है तेरह मेगापिक्सल, साथ ही गाइस आठ मेगापिक्सल का यहाँ पर भी आपको सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। गाइस बात करें यहाँ पर कैमरा परफॉर्मेंस की दोस्तों, तो वो भी आपको यहाँ पर काफी अच्छी देखने को मिल जाएगी। चलिए गाइस बात करते हैं यहाँ पर बैटरी बैकअप की दोस्तों, तो यहाँ पर भी आपको छह हज़ार एम एच का मैसिव बैटरी देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर गाइस आपको अट्ठारह वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं परफॉर्मेंस की दोस्तों, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा मीडियाटेक हीलियो जी सेवेंटी का ट्वेल्व नैनोमीटर बेस्ड टेक्नोलॉजी पर काम करता हुआ प्रोसेसर। दोस्तों यार काफी पावरफुल चिप है गाइस। अगर आप यहाँ पर फ्री फायर, पबजी या फिर दोस्तों सी ओ डी जैसे गेम्स खेलना चाहते हैं, आप ये सारे गेम्स यहाँ पर इस स्मार्टफोन के अंदर नॉर्मल सेटिंग पर दोस्तों बहुत आसानी से खेल पाएंगे। और साथ ही गाइस यहाँ पर आपको किसी भी तरह का कोई लैग देखने को नहीं मिलेगा। तो गाइस यहाँ पर आपको काफी अच्छा और ड्यूरेबल डिजाइन देखने को मिल जा रहा है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको लंबी बैटरी, डिसेंट कैमरा और इसी के साथ में गाइस यहाँ पर आपको काफी अच्छा प्रोसेसर देखने को मिल जा रहा है गेमिंग के लिए। दोस्तों यहाँ पर भी गाइस आपको यार नॉर्मल डिस्प्ले क्वालिटी ही देखने को मिलती है। तो गाइस अगर आप यार इस फोन में इंटरेस्टेड है गाइस, तो आप यहाँ पर इस फोन को भी जरूर से चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों यार सेम प्रोसेसर के साथ में गाइस यहाँ पर आपको इन्फिनिक्स हॉट टेन भी देखने को मिल जाएगा, जो कि गाइस आपको मिल जाता है नौ हज़ार पाँच सौ रुपए की प्राइस पर। जहां दोस्तों इस फोन का गाइस यार हायर वेरिएंट यानी दोस्तों छह जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी इनबिल्ट मेमोरी के साथ में गाइस ये स्मार्टफोन भी दोस्तों अभी आपको मिल रहा है दस हज़ार पाँच सौ रुपए की प्राइस पर। तो गाइस अगर आपको यहाँ पर हायर वेरिएंट परचेस करना है, आपको ज्यादा रैम और स्टोरेज चाहिए तो पर जहाँ पर आपको बड़ी डिस्प्ले भी देखने को मिल जाएगी। तो गाइस अगर आप यार इस फोन में इंटरेस्टेड हैं और आपको यार इन्फिनिक्स पे भरोसा है, तो गाइस आप यहाँ पर इस फोन को भी जरूर से चेकआउट कर सकते हैं। तो बात करते हैं यहाँ पर उन स्मार्टफोन यूजर्स की जिन्होंने यहाँ पर अच्छी खासी रैम चाहिए, साथ ही गाइस काफी अच्छी डिस्प्ले क्वालिटी और इसी के साथ में गाइस काफी अच्छी बैटरी और अच्छा खासा गेमिंग प्रोसेसर चाहिए दोस्तों, तो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं गाइस यार पोको की तरफ से पोको एम टू। गाइस आपको मिल जाएगा यहाँ पर दस हज़ार पाँच सौ रुपए की प्राइस पर, जहाँ पर आपको मिल जाती है छह जीबी रैम और चौंसठ जीबी की इनबिल्ट स्टोरेज, जिसे आप एक्सपेंड भी कर पाएंगे यहाँ पर पाँच सौ बारह जीबी तक। गाइस बात करते हैं यहाँ पर इस फोन की दोस्तों, तो यहाँ पर भी आपको काफी ड्यूरेबल और एवरेज सा डिजाइन देखने को मिल जाएगा। साथ ही गाइस यहाँ पर भी आपको बैक में फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर इस फोन के मेन फीचर्स गाइस, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगी six point five three inches की full H D plus resolution वाली I P S display. और गाइस आपको डिस्प्ले क्वालिटी बहुत अच्छी देखने को मिल जाएगी। और अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर कैमरा की गाइस, तो बैक में यहाँ पर आपको चार कैमरा सेंसर देखने को मिल जाएंगे। पर मेन कैमरा है तेरह मेगापिक्सल के साथ में दोस्तों यहाँ पर आपको आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी देखने को मिल जाएगा। दोस्तों बात करें कैमरा परफॉर्मेंस गाइस, तो यहाँ पर भी आपको कैमरा परफॉर्मेंस नॉर्मल ही देखने को मिलेगी। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर बैटरी बैकअप गाइस, तो यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी भी देखने को मिल जाएगी, जहाँ पर गाइस आपको अट्ठारह वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा।
अब बात करते हैं यहाँ पर परफॉर्मेंस की दोस्तों, तो यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा मीडियाटेक हीलियो जी एटी का ट्वेल्व नैनोमीटर बेस्ड टेक्नोलॉजी वाला प्रोसेसर। यहाँ पर दोस्तों आपको यार डेली टास्क में कोई भी परेशानी नहीं होगी दोस्तों, आप यहाँ पर इजीली मल्टीटास्किंग भी कर सकते हैं। साथ ही गाइस यहाँ पर भी आपको ये प्रोसेसर काफी अच्छी गेमिंग परफॉर्मेंस निकाल के दे। अगर आप यहाँ पर पबजी, फ्री फायर या फिर दोस्तों यार कॉल ऑफ ड्यूटी जैसे गेम्स खेलना चाहते हैं गाइस, तो गाइस आप यहाँ पर नॉर्मल सेटिंग के साथ में काफी अच्छी गेमिंग कर सकते हैं। और गाइस यहाँ पर भी आपको किसी भी तरह के कोई लैग्स या इश्यूज देखने को नहीं मिलने वाले हैं। तो गाइस इस फोन के अंदर दोस्तों आपको बहुत अच्छा गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिल जा रहा है। साथ ही गाइस यहाँ पर आपको काफी अच्छी बैटरी लाइफ और यहाँ पर आपको काफी अच्छा रैम भी देखने को मिल जा रहा है। लेकिन गाइस यहाँ पर आपको एवरेज कैमरा क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। तो गाइस अगर आप यहाँ पर कैमरा क्वालिटी से दोस्तों कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं गाइस, तो आप यहाँ पर इस फोन को भी जरूर से चेकआउट कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर उन स्मार्टफोन यूजर्स की जिन्हें दोस्तों यार लंबी बैटरी के साथ में अच्छी खासी गेमिंग परफॉर्मेंस, अच्छे कैमरास, साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको अच्छी बिल्ड क्वालिटी चाहिए दोस्तों, तो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं गाइस यार रियलमी की तरफ से रियलमी नार्जो ट्वेंटी, जो कि गाइस आपको मिलता है यहाँ पर दस हजार पांच सौ रुपए की प्राइस पर। दोस्तों यहाँ पर आपको यार स्पेसिफिकेशन भी बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। लेकिन इस बात करते हैं यहाँ पर इस फोन की दोस्तों, तो यार यहाँ पर आपको मिलती है चार जीबी रैम, चौसठ जीबी की इनबिल्ट मेमोरी, जिसे आप एक्सपेंड भी कर पाएंगे दो सौ छप्पन जीबी तक। और गाइस अगर बात करें यहाँ पर इस फोन की दोस्तों, तो यहाँ पर आपको डिजाइन और लुक दोस्तों बहुत अच्छा देखने को मिल जाएगा, डिफरेंट डिजाइन दिया गया है। साथ ही गाइस बैक में फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर इस फोन के मेन फीचर्स गाइस, तो यहाँ पर आपको साढ़े छह इंच की एच डी प्लस रिजोल्यूशन वाली डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको डिस्प्ले क्वालिटी बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। यहाँ पर गाइस आपको ब्राइटनेस, वीविंग एंगल्स और कलर्स बहुत अच्छे देखने को मिल जाते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब बात करते हैं यहाँ पर कैमरा की गाइस, तो बैक में यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर देखने को मिल जाएंगे, जहां पर मेन कैमरा है अड़तालीस मेगापिक्सल का और आठ मेगापिक्सल का दोस्तों यहाँ पर आपको सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। और गाइस अगर बात करें इमेज क्वालिटी की यार, तो यहाँ पर आपको प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छी इमेज क्वालिटी भी देखने को मिल जाएगी। चलिए बात करते हैं यहाँ पर बैटरी बैकअप गाइस, तो यहाँ पर आपको छह हज़ार एम एच की मैसिव बैटरी भी देखने को मिलेगी, जहां पर गाइस आपको अट्ठारह वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है। लेकिन गाइस इतना ही नहीं, यहाँ पर आपको बहुत अच्छी परफॉर्मेंस भी देखने को मिलेगा। MediaTek Helio G eighty five का यहाँ पर आपको प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर गाइस आपको यार डेली टास्क और मल्टीटास्किंग में दोस्तों कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। साथ ही गाइस आप यहाँ पर यार बहुत अच्छी गेमिंग का भी आनंद उठा सकते हैं। तो गाइस ये जो स्मार्टफोन है यार साढ़े दस हजार की प्राइस पर एक बहुत अच्छा ऑप्शन है रियलमी की तरफ से। तो गाइस अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड है दोस्तों, तो आप यहाँ पर इस फोन को भी जरूर से चेकआउट कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर उन स्मार्टफोन यूजर्स की जिन्होंने यार क्लियर स्टॉक एंड्रॉइड ही चाहिए, साथ ही अच्छी खासी डिस्प्ले, काफी अच्छे कैमरास, काफी अच्छी बैटरी लाइफ, काफी अच्छा दोस्तों यहाँ पर गेमिंग प्रोसेसर चाहिए गाइस। दोस्तों आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं गाइस यार माइक्रोमैक्स की तरफ से माइक्रोमैक्स इन वन गाइस यहाँ पर भी आपको बिल्कुल भी सेम प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा मीडियाटेक हीलियो जी एटी का। तो गाइस यहाँ पर भी आपको परफॉर्मेंस वाइज कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। और अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर इस फोन की गाइस, तो यहाँ पर आपको डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी भी दोस्तों काफी बढ़िया देखने को मिलेगी। साथ ही गाइस यहाँ पर भी आपको बैक में फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। गाइस बात करते हैं यहाँ पर इस फोन के मेन फीचर्स की दोस्तों, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगी सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच की फुल एच डी प्लस वाली I P S display, जहां पर गाइस आपको डिस्प्ले क्वालिटी दोस्तों बहुत अच्छी दी गई है। और अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर कैमरा की गाइस, तो बैक में यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर देखने को मिल जाएंगे, जहां पर मेन कैमरा है अड़तालीस मेगापिक्सल का। साथ ही गाइस यहाँ पर भी आपको आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको कैमरा परफॉर्मेंस दोस्तों बहुत अच्छी देखने को मिल जाएगी।
इस फोन के अंदर आपको देखने को मिल जाता है क्लियर स्टॉक एंड्रॉइड, जो कि गाइस इस फोन का एक प्लस पॉइंट है। तो गाइस यहाँ पर आपको किसी भी तरह का कोई ब्लॉटवेयर ऐप या फिर एड्स नहीं मिलेंगे, जो कि गाइस एक बहुत अच्छी बात है।
जाएंगे।
गाइस ये जो फोन है दोस्तों यहाँ पर आपको सब कुछ बहुत अच्छा देखने को मिल जाएगा। अच्छे कैमरास हैं, अच्छी बैटरी लाइफ है, बड़ी डिस्प्ले है, साथ ही दोस्तों यहाँ पर फुल एच डी प्लस का रिजोल्यूशन भी दिया गया है। इसी के साथ में गाइस यहाँ पर आपको काफी अच्छी परफॉर्मेंस भी देखने को मिल जाएगी। तो गाइस अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो आप यहाँ पर इस फोन को भी जरूर से चेकआउट कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं यहाँ पर उन स्मार्टफोन यूजर्स की जिन्हें दोस्तों यहाँ पर एक polished version clear stock Android का सपोर्ट चाहिए, साथ ही दोस्तों लंबी बैटरी और इसी के साथ में गाइस यहाँ पर एक डिसेंट प्रोसेसर चाहिए गाइस, तो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं गाइस यार मोटो की तरफ से मोटो जी टेन। गाइस जो स्मार्टफोन है गाइस यहाँ पर आपको मिल जाता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन फोर सिक्सटी का प्रोसेसर कि गाइस यार ठीक ठाक सा प्रोसेसर दोस्तों यहाँ पर आपको डेली टास्क और मल्टी टास्किंग में दोस्तों दिक्कत नहीं होगी। साथ ही गाइस अगर आप यार नॉर्मल गेमिंग करना चाहे तो गाइस वो भी यहाँ पर आप आसानी से कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पर आपको कैमरा परफॉर्मेंस एवरेज ही देखने को मिलेगी और गाइस यहाँ पर आपको मिल जाएगी छह हज़ार एम एच की मैसिव बैटरी। गाइस इसी के साथ में यहाँ पर आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट भी देखने को मिल जाता है। तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड है गाइस तो आप यहाँ पर चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी जो वेरिएंट गाइस ये परचेस कर सकते हैं यहाँ पर सिर्फ दस हज़ार रुपये की प्राइस पर। तो गाइस ये थी हमारी तरफ से कुछ बेस्ट स्मार्टफोन्स की लिस्ट जो कि दोस्तों आप दस से साढ़े दस हज़ार की प्राइस पर परचेस कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों उम्मीद है आपके सारे डाउट यहाँ पर क्लियर हो चुके होंगे, लेकिन दोस्तों अगर अभी भी आपको कोई डाउट है दोस्तों तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से पूछ सकते हैं। और इसी के साथ में गाइस उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा। और साथ ही दोस्तों हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को जैसे सब्सक्राइब कर लें और घंटी बटन को भी जरूर से दबा दीजिएगा ताकि दोस्तों आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहें। गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।